महामारी के साथ देश और दुनिया प्राकृतिक आपदा जैसी बाढ़ और सुनामी से तो लड़ ही रही है। इसी बीच में टिड्डी दल ने आक्रमण कर और भी परेशानी में डाल दिया था। टिड्डी दल का आक्रमण अभी खत्म हुआ ही नहीं था कि अब एक किस्म की प्रजाति ने हमला बोल दिया है। यह असम के चाय बागानों को बर्बाद करने पर तुली हुई है। Red Spider Mite नामक ये कीड़े फ़सलों को बर्बाद करने में लगे हुए हैं। गेहूँ में लगने वाले घुन के बारे में तो आपने सुना होगा। उनके अगर पंख आ जाएँ तो वो Red Spider Mite बन जाते हैं, कुछ ऐसा ही समझ लीजिए। इस किस्म के कीड़े किसी फल या फ़सल पर नहीं, बल्कि बागानों पर हमला करते हैं, जिनमें चाय के बागान या सेब के बागान शामिल होते हैं। ये बागानों को पूरी तरह से नष्ट करने पर उतारू हो जाते हैं और जब तक ये बागानों को नष्ट न कर दे, तब तक वहाँ से नहीं जाते हैं। ये स्पाइडर माइट दो तरह के होते हैं। यूरोपियन Red Spider Mite जो सेब के बागानों पर हमला करते हैं और सदर्न Red Spider Mite जो चाय के बागानों पर हमला करते हैं। फ़िलहाल असम के चाय बागानों पर सदर्न रेड माइट ने हमला किया है। ये स्पाइडर माइट बागानों में फ़सलों पर जाला बना लेते हैं और धीरे धीरे जाला इतना गहरा बना लेते हैं कि पूरी तरीके से पौधा ढक जाता है। फिर पत्तियों में छेद कर देते हैं, जिससे पत्तियाँ खराब होकर पीली पड़ने लगती है। चाय के बागानों को लेकर चिंताजनक बात यह है कि इन बागानों में ज़्यादा दवा नहीं छिड़की जा सकती, जिससे इन स्पाइडर माइट को भगाया जा सके, क्योंकि इससे चाय की खुशबू प्रभावित होती है और देश के बाज़ार में भले ही ये बिक जाएँ, लेकिन विदेशों में बेच पाना इसे मुश्किल हो जाता है, क्योंकि विदेशों में चाय की महक को ज़्यादा तवज्जो दी जाती है। ये कीड़े लगातार पनपते जा रहे हैं, जिससे बागानों को काफ़ी नुकसान हो रहा है। बता दें कि चीन के बाद भारत ही है जो चाय का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है और असम में हुए स्पाइडर माइट के हमले के बाद चाय बागानों में काफ़ी नुकसान देखा जा रहा है और एक नई मुसीबत सामने आकर खड़ी हो गई है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.